तीन वर्षों तक दुनिया को बर्बाद करने वाला करोना भी सिर उठा रहा है। भारत में छे लोगों की मौत एक ही दिन में हुई है। सैक्ड़ों नए के साथ चुके हैं। दुनिया में करीब सत्तर लाख लोगों की जान लेने वाला वाइरस नई शक्ल लेकर आया है। केरल और करनाटक से बूरी ख़बर है। राजस्थान और दिल्ली हाई अलर्ट पर हैं। कोरोना के नए वेरियंट को लेकर डर बहुत जादा है। क्रोना का नए वेरियंट टेंशन बढ़ा दी है। करोना का नए जे इन डौट वन वेरियंट ने बहुत तेजी से अपने पैर परसार ने शूरू कर दिये हैं। भारत में इस वेरियंट के अब तक 21 मरीज सामने आए हैं लेकिन सिर्फ भारत ही नहीं अमेरिका, बिचेन और चीन तक ये वेरियंट लोगों को बिमार करता जा रहा है भारत से पहले कोरोना का नया वेरियंट जेन डॉट वन अब तक 40 देशों में फैल चुका है अगर ये बेकाबू हुआ तो दुनिया भर में 2020, 2021 और 2022 जैसी तबाही मचा सकता है साथ महिने में कोरोना के सबसे ज्यादा केस दर्ज़ किये गए हैं सबसे ज्यादा हसल केरल पर है जहां कोरोना के 88 फीसिदी एक्टिव केस है जब दुनिया ने साल का जश्र मनाने की तरफ बढ़ रही है तब कोरोना का नया वेरियंट तबाही मचाना चाहता है भारत में 24 घंटे के अंदर साथे 300 से ज्यादा केस आये हैं और इनमें केरल से सबसे ज्यादा मामले हैं स्वास्त मंत्री मंसुक मांडविया ने नए केस को लेकर समीर छा की है उन्होंने राज्यों से कहा है कि अलर्ट हो जाएं क्योंकि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है भारत में लगातार बढ़ रहे कोरोना के केस साबित करते हैं कि कोरोना लौट रहा है केंद्रिय स्वास्त मंत्री मंसुक मांडविया ने लोगों से एहतियात बरतने के लिए कहा है हाला कि लोगों के मन में कुछ सवाल है लोग जाना चाहते हैं कि नए वेरियंट कितना खत्रनाक है जे एन वन में क्या लक्षन दिखते हैं करोना के नए वेरियंट के खत्रे को देखकर राज्यों के अस्पिताल अलर्ट हैं वो इसलिए क्योंकि 2020 के बाद दुनिया ने इससे सबसे बड़ी तबाही देखी दुनिया ने लाखों मौत देखी एशिया से लेकर यूरोप और अमेरिका तक चर्मराते हुई अस्पिताल देखी लॉक डाउन देखा और अर्बो का कारोबार ठप होते देखा नौकरियां जाते देखी लोगों के जिन्दकी तबाह होते देखी ये सब एक वाइरस ने किया और अब 2024 की शुरुवात भी इसे ये वाइरस से हो रही है केरल, महराश्र, करनाटक और जारखन इन राज्यों में रोजाना आने वाले मामलों में तेजी से बढ़ता रही है यही कारण है कि केंद्र सरकार ने इन राज्यों को खास तोर पर चोकनना रहने को कहा है 2019 से लेकर अब तक करोना वाइरस लगातार अपना रूप बिदल रहा है बार बार उसके नए वेरियंट सामने आ रहे है JN.1 वेरियंट भी एक नया वेरियंट है जो Omicron strain से निकला है JN.1 वेरियंट का पहला मरीज उरोप के देश-लग-जमबर्ग में मिला था वहां से फैलते फैलते सितंबर में JN.1 वेरियंट अमेरियंट पहुंचा तीन महीने में वहाँ हाल ये हो गया है कि JN.1 अमेरिका में करोना का सबसे तेजी से फैलने वाला वेरियंट बन गया है We need to be cautious but not panicky, we don't need to worry because we don't have any data to suggest that this variant JN.1 is more severe or it's going to cause more pneumonia or more death, ऐसा कोई देटा नही है So Corona के लिए वैक्सिन तो बना ली कि लेकिन ये वाइरस कुरी तरह खत्म नहीं हुआ है दुनिया को इस वाइरस के साथ जीना पढ़ रहा है वक्त वक्त पर इसके नए वेरियंट डाते जा रहे हैं और तबाही का खत्रा बढ़ने लगा है And of course COVID-19 is something that we are concerned about because this virus is circulating, it's evolving, it's causing severe infection and it's causing deaths among many who aren't vaccinated or who have underlying conditions Corona के नए वेरियंट JN.1 को लेकर जो खबरे सामने आ रही हैं वह बेहत चौकाने वाली है विश्रशक्यों ने लोगों से फिर से चेहरे पर मास्क लगाने और फीड भड़वारे इलाके में जाने से बचने की सलाह दी है हलाकि आने वाले दीनों में 25 दिसंबर यानि क्रिसमस और एक जनवरी को लोग नए साल के जश्क में ढूबने की तैयारी कर रहे हैं ऐसे में माना जा रहा है कि आगे कोरोना की वजह से हालाद बिगड भी सकती है अमेरिका की स्वास्त एजेंसी ने बताया कि वहाँ जितने कोरोना मरीज हैं उनमें 15 से 29 प्रतिश्रत को बिमार करने वाला यही जेन.1 वेरियंट है अमेरिका के साथ चीन और बिचन में भी जेन.1 वेरियंट ने लोगों को अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया है हाला कि डबलू एचो ने साफ किया है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मवजूदा वेक्सन जेन.1 वेरियंट के खलाफ कारगर है लेकिन फिक्र तो है और घबराहट भी है दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां कोरोना ने पैर ना पसा रही हो इस वक्त भारत में भी कोरोना फिर से बड़ा खत्रा बन सकता है इससे इंकार नहीं किया जा सकता देखे अब जो अंकड़े में आपको दिखाने जा रहे हैं उन्हें ध्यान से सुनिएगा ध्यान से देखेगा और ध्यान से समझ जिएगा भी क्योंकि ये कोरोना को लेकर अंकड़े हैं क्योंकि कोरोना फिर जान लेने लगा है और इसका असर दक्षन भारत में सबसे ज्यादा नजर आ रहा है ये पूरा हिंदुस्तान पूरा भारत आप देखिए आपको बताते हैं कि कोविड के कहां कहां से मामले सामने आ रहे हैं दरसल केरव में तीन लोगों की जान जा चुक का है वो कोविड वो कोरोना जो हमें लग रहा ता कि हमारे और आपके बीच में नहीं है लेकिन एक बार फिर से उसकी दस तक यहां पर सामने आई पंजाब की तरफ आप देखिए पंजाब में देखेंगे तो एक की जान यहां पर कोरोना की वज़ह से जा चुकी है ये वो फैक्स है जिसे समझना इसलिए जरूरी हो जाता है ताकि ये आंकड़े किसी भी कीमत पर ना बढ़े साबधानी बरतनी कितनी ज्यादा जरूरी हो जाती है आगे आपको और दिखाते हैं किस तरह से मौत का ये सिलसला बढ़ता यहां पर जा रहा है नया साल करीब आते ही को करोना ने फिर सिर उठा लिया है ठीक ऐसे ही हालात 2019 के दिसंबर में थे साल बढ़ल रहा था 2020 की शुरुआत हो रही थी तब भारत तो नहीं लेकिन चीन के बाद करोना यूरोप समित कई और देशों में फैलने लगा था मार्च और अपरेल आते यूरोप में इतनी मौत हो करनाटक पर है राजस्थान पर है लेकिन कई और सुबहे हैं जहां की रिपोर्ट अब धीरे धीरे चेंता में डाल सकती है और भारत में कुरोना के केस कुरोना के मामले बेहत तेजी के साथ बढ़ते जा रहे हैं इसे अब आप समझ यह एक्टिव केस धाई हजार को पार कर चुके हैं यानि धाई हजार कोई कम अंकड़ा नहीं है 2679 एक्टिव केस यानि इस वक्त मौझूद है जो अभी कुरोना का सामना कर रहे हैं यह उन मरीजों की संख्या है सिर्फ केरल का जिक्र कर लेते हैं जहां पर 241 एक्टिव केस मौझूद है वही पर आगे बढ़ते हैं करनाटक में 92 केस अब तक सामने आ चुके हैं कोरोना के यानि और ज्यादा साथधान होने की जरूरत है आगे बढ़ते हैं देखिए तमिल नाडू में 89 यानि 89 केस इस वक्त करोना के मौझूद है यह एक्टिव केस हम आपको बता रहे हैं जिससे समझना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि इसमें राज्य दर तरीके से राज्य बढ़ रहे हैं यानि महराश में 45 इस वक्त करोना का सामना कर रहे हैं उनकी रेपोर्ट जो है वो पॉजिटिव यहां पर आ चुकी है गोवा जहां पर लोग अमूमन इन दिनों बहत जा भी रहे हैं क्योंकि फैस्टिव सीजन भी है ऐसे में गोवा में 19 केस अब तक कोविड के आ चुके हैं यह वो राज्य हैं जहां करोना के मामले सामने आते जा रहे हैं तेलंगाना कभी जिक्र कर लेते हैं तेलंगाना देखिए 14 केस यहां पर सामने आ चुके हैं यह फैक्ट है 14 केस अब तक कोविड के सामने आ चुके है यानि कि 14 मरीज जो है उनका इलाज जारी है इस वाक्त और यह मामले किस तरह से ब वक्त मौजूदा वक्त में हैं और हो सकता है कि मामले यहां पर बढ़ें इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि वो तमाम साफधानिया जो हमने अपने अनुभवों से बढ़ती हैं वो दोबारा से हर को यहां पर बरत सके उत्तर प्रदेश अभी भले ही आंकड़ा आपको कम लग रहा होगा महस्तीन यहां पर मरीजों की संक्या है लेकिन यकीन यह बढ़े ना इसलिए फिर से हम आपको यह पूरा दिखा रहे हैं इस मैप को आप गौर से देख लीजिए यह भारत का यह पूरा भारत है जहां पर यह वो राज्य सामने आये हैं करनाटा गोवा तमि यह अंकड़ा लग रहा होगा लेकिन दो से किस तरह से यह ना बढ़े और किस तरह से साथधानियां बढ़ते बार बार इसका जिक्र हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यह पूरा आपके सामने है जारखड में भी दो केस आ चुके हैं देखिए आंध्रिपरदेश में एक मध् अजिवर तरीके से सरकार अक्टिम मोड पर है इसमें कोई दोराए नहीं लेकिन यह मैप पूरा बताने के लिए काफी है कि किस तरह से एक बार फिर वक्त आ गया है कि इना अंकड़ों पर खामू किया जा सके 2021 में उत्तर भारत में करोना से बड़ी तबाही हुई थी दिल्ली से लेकर महराश्र और गुजराद से लेकर मत्य पदेश और उत्तर पदेश तक हालात बहुत ज़्यादा खराब थे कोरोना को रोकने के लिए बड़ी तैयारी की गई लेकिन इस वायरिस ने पूरी दुनिया को निखल लिया उसने भारत मेरी असर दिखाया अब उसका नया वैरियंट जेन डॉट वन क्या करेगा क्या ये और फैलेगा या इस पर काबू पाना आसान हो जाएगा यही सबसे सब्सक्राइब को लेकर कोई तिंदा जनक सिति नहीं है पूरी समिच्छा हुई है उत्रप्रदेश राज में कलकुल पांच मरीज थे और सभी मरीज घर पर ही है और कोई पैनिक जिसी सितिति नहीं है नय वैरियंट को लेकर अभी तक आगया है कि इससे बहुत ज्यादा घ है भारत में भी धाई हजार से ज्यादा की सो चुके ही सवाल है कि केंद्र और राजिस सरकारों की तैयारी क्या है तब लोगों को जिला से लेके जिले के अंदर सभी लोगों को सभी परभारी भी हम लोगों ने सब लोगों को इस्टक्शन किया है कि आटी पीसी आई कर टे भारत में आग दिसंबर को जेन एक वेरियंट का पहला मामला सामने आया था तब केरल की 89 साल की महिला से संक्रामित हुई थी जिसके बाद केरल के पड़ोसी राज लोस्ट पर हो गई थे अभी तक भारत में जो करोना के एक्टिव केस हैं उनमें 90% से ज्यादा मरीज अपने घर में ही रहकर इलाज करा रहे हैं यानि उनको अस्पताल में भरती कराने की नौबत नहीं आई WHO ने कहा कि मौझूदा वेक्सिन इस नए वेरियंट पर कारगध है लेकिन लोग साउधानी जरूर बरते भीट भाड़वाले इलाके इस वेरियंट के फैलने में मदद करेंगी इसमें कोई शक नहीं नए जेन.1 वेरियंट के लक्षर भी करोना के बाकी वेरियंट की तरह ही है जेन.1 की चपेट में आने पर सांस लेने में परिशानी होती है हलका बुखार चड़ता है, मरीज को तेज खांसी भी हो सकती है, नाक बंद हो सकती है, गले में खराश रहती है, नाक बहती भी है, सिर में दर्द रहता है, पेट खराब भी हो सकता है, और मरीज को दस्त भी लग सकते ही भारत में आये नए वेरियंट जैन वन में इन्फ्लूंजा जैसी बीमारी के लक्षन दिखें ये लक्षन नए हैं इन में बुखाराना, बदंदर्द, खांसी और ठकान जैसी बाते सामिले सरकार का कहना है कि JN1 वेरियंट पर रिसर्च जारी है और अभी कोई बड़ी जिन्ता की बात नहीं है भारत में JN1 वेरियंट वाले केस का कोई समूह नहीं मिला यानि बड़ी तादाद में केस नहीं मिले है इस नए वेरियंट को लेकर सभी मामले हलके पाएगे और मरीज बीना किसी जटिलता के ठीक होगे लेकिन डर तो बना हुआ है इस वक्त मास्क साफ सफाई संक्रमट से वाइरिस से बचा जा सकता है यही करोना से लड़ाई का सही जरिया है राजस्थान में भी इस वक्त करोना के मरीज है जो भरतपूरा और जुझनु के अस्पताल में भलती है राजस्थान अलर्ट पर है जैपूर के सवाई मान सिंग अस्पताल में नियूज एटिन इंडिया की टीम पहुंची तो ज़्यादा था लोग बीना मास्क के नजर आए कुछ लोगों को पता ही नहीं था के राजस्थान में भी करोना पहलना शुरू हो गया है वहीं जिन लोगों को जानकारी थी वो भी इसे लेकर गंभीर नहीं है हाला कि कई लोगों ने मास्क पहन कर साउधानी भी तो यहापूर के SMS अस्पताल पहुंचा हूँ और यहाँ पर आप देखे कि मरीज आ रहे हैं जाहीर दोर पर दिखाने के लिए और यहाँ पर आप देखे कि मास्क बेशने के लिए भी यहाँ पर अब मास्क देते वे नजर आने लगे इस वक्त करोना को लेकर दिसंबर बहुत एहम है दिसंबर में अगर खुद को बचा लिया तो नए इस साल में भी सुरक्षित रहेंगे और हम अपने आस पास रहने वालों को भी बिमार नहीं करेंगे इसलिए वायरिस के संक्रमट से बचने के लिए जो ही तरीके हैं उसे अभी से इसी वक्त से अपने उपर लागो कर दिछे